हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं balushahi. तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। इसके लिए मैंने एक कटोरी ली है और उसमें चार कप मैदा भरकर नाप कर ले ली है। अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ एक पिंच के बराबर सॉल्ट। मैं इसे प्योर घी से बनाने जा रही हूँ, इसलिए इसमें मैंने एक कटोरी भरकर प्योर शुद्ध घी डाला है। इसे हम बहुत अच्छी तरह से मिलाएंगे। आपको शुरू शुरू में लग सकता है कि घी की मात्रा बहुत अधिक है, पर ऐसा नहीं है। कुछ balushahi दही से भी बनती है, पर वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। ये हम बिना दही के ही balushahi बनाएंगे। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद मैंने इसमें one eight teaspoon baking soda डाला है। आप ध्यान से सुनिएगा, मैंने बेकिंग पाउडर यूज़ नहीं किया, बेकिंग सोडा डाला है। इसे अब हम धीरे धीरे पानी की सहायता से डो लगाएंगे। डो को हमको सिर्फ बाइंड करना है, उसे आटे की तरह गूंधना नहीं है। आटे की तरह इसे बिल्कुल ना गूंधें फ्रेंड्स। इसका हम धीरे धीरे पानी डाल के एक सॉफ्ट डो लगाएंगे। बाइंड करते हुए सिर्फ इतना ही बाइंड करेंगे जितना गीला रोटी का आटा होता है। आप देख सकते हैं मैंने सबको एक जगह बाइंड करके इसे ढक कर रख दिया है पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के बाद हम इसे फिर ओपन करेंगे और अब हम इसे चेक करेंगे। ये बिल्कुल सही कंसिस्टेंसी में है। हमें जितना नरम आटा इसका चाहिए होता है balushahi बनाने के लिए, ये उतना ही नरम है। अब हम इसे एक बार फिर अच्छी तरह से मिलाएंगे और अब इसके पीसेस तोड़ तोड़ कर इसे balushahi के शेप में तैयार करेंगे। इसे एकदम हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में घुमाते हुए एकदम गोल गोल टिक्की जैसे बनानी है। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ किस तरह से इसे धीरे बिल्कुल हल्के हाथों से घुमाते हुए balushahi का शेप देना है और इसे दोनों तरफ आर पार छेद कर देना है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिए। अब मैंने कढ़ाई पे घी लिया है, ये भी शुद्ध घी है फ्रेंड्स। एकदम सिम आंच पर मैंने सारी balushahi को कढ़ाई पे डाल दिया है। ध्यान रखना है हमें यहाँ पर कि हमें फ्लेम एकदम ही लो रखना है और घी को बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं करना है। बस इतना गर्म करना है कि घी मेल्टेड हो, उसी समय हमें balushahi डाल देनी है। ये धीरे धीरे आप खुद ही देखेंगे कि इसकी धीरे धीरे balushahi का साइज़ भी बड़ा होगा और वो फूलेगी भी।
ये देखिए balushahi ने धीरे धीरे अपना साइज़ बड़ा कर लिया है। इस कंडीशन में इसमें बिल्कुल भी चम्मच, झरिया या किसी भी तरह का कुछ भी पलटा वगैरह कुछ भी हमें यूज़ नहीं करना है, क्योंकि ये balushahi अभी बहुत नरम है। अगर हम इसे टच करेंगे तो ये टूट जाएगी। इसे बस इसी तरह से धीमे धीमी आंच में एकदम धीमी धीमी आंच लगने देना है और पकने देना है। आप देख ही रहे हैं ये धीरे धीरे अपने साइज़ को और बड़ा कर रही है। हमने जो इसमें मोयन किया है और उसके साथ साथ हमने इसमें जो सोडा का इस्तेमाल किया उसकी वजह से ही balushahi फट रही है। ये देखिए मैंने अब धीरे से balushahi को पलटा है, क्योंकि balushahi इतना सिक चुकी है कि अब ये टूट नहीं सकती है। अब इसे हम पलट के भी दूसरे तरफ भी एकदम धीमी धीमी आंच में सेकना है। फ्लेम को बिल्कुल भी तेज़ ना करें और balushahi बनाने के लिए बिल्कुल भी ना हड़बड़ाएं। अगर ज़रा सी भी फ्लेम तेज़ हो जाएगी तो balushahi ठीक से फटेगी भी नहीं और अंदर से कच्ची रहेगी, इसलिए इसे एकदम लो फ्लेम पे बनाना है। कुछ देर बाद हमारी balushahi पूरी तरह से सीख कर रेडी है। जब ये हल्की सी पिंकिश कलर की हो जाती है तब तक हमें इसे सेकना है। आप देख ही रहे हैं balushahi में पिंक कलर आ चुका है। अब इसे हम एक एक करके निकालेंगे धीरे धीरे। इसे अच्छी तरह से एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे रखेंगे ताकि इसका सारा घी जो है वो निकल जाए। अब एक एक करके धीरे धीरे सारी balushahi निकाल कर हम जाली में रखेंगे ताकि एक्स्ट्रा घी ड्रेन हो जाए। हमारी balushahi सीख कर तैयार है। अब इसका शुगर सिरप रेडी करते हैं। मैंने एक पैन पे दो कप शुगर डाली है और हाफ कप पानी डाला है।
इसे कंटिन्यूसली चलाएंगे। balushahi के लिए हम एक तार की चाशनी तैयार करेंगे। बहुत सारी वीडियोस में दिखाया जाता है कि balushahi के लिए दो तार की चाशनी यूज़ की जाती है, बट दो तार की चाशनी में balushahi अंदर से सीजती नहीं है फ्रेंड्स, और बाहर ऊपर से उसमें शुगर कोटेड हो जाता है, शुगर ही शुगर दिखता है। हम अपना सिरप रेडी है या नहीं ये चेक करने के लिए एक बाउल में पानी लेंगे और उसमें डालेंगे। अगर नीचे शुगर बैठ जा रही है तो हमारी चाशनी पूरी तरह से तैयार है। अब हम इसमें एक एक करके अपनी balushahi डालेंगे। इसे अच्छी तरह से कोट करेंगे। ये मेरे लिए एक ऑर्डर था दो किलो balushahi का फ्रेंड्स, उसके लिए मैंने ये balushahi तैयार की थी। अगर आपको balushahi को शुगर सिरप में डिप करते हुए ज़रा भी लगे कि आपका शुगर सिरप थोड़ा सा भी गाढ़ा हो रखा है या इसमें balushahi ठीक से डिप नहीं हो रही है, तो आप उसकी पानी डाल के क्वांटिटी पतली कर लें। इसके लिए हम सिर्फ एक तार की चाशनी का प्रयोग करेंगे। दो तार की या डेढ़ तार की चाशनी में हमारी balushahi बहुत अच्छे से सीजती नहीं है। अब एक एक करके हम इसे निकालेंगे। मैंने अपने कस्टमर को ये balushahi दी और उनकी फैमिली को ये balushahi बहुत पसंद आई। उन्होंने फ़ोटो भी शेयर की है।